नमस्कार दुस्तों स्वागत है आपका हमारी चनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में तो चलिए बिहार की 10 प्रमुक बड़ी खबरों को जानते हैं तो खबरों की और आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्कियों पर परटना में मिला मंकी पॉक्स का पहला संदिक्द मरीज भिमार के घर पहुंची डॉक्टरों की टीम अलर्ट पर विभाग बिहार के दागी MP मले की बढ़ेंगी मुस्किले हाइकोट ने सरकार से मांगा लंबित मुकदमों पर हलफ नामा बिहार के 20 विद्दालयों में बदल सहरों में चलेंगी CNG बसे बिहार के सभी प्रकंडों में हो रही है ITI खोलने की तैयारी हाई स्कूलों में भी होगी ITI की पढ़ाई बिहार में भी मंकी पॉक्स संक्रमन ने दस्तक दे दिया है पत्ना में इस संक्रमन से पीड़ित एक संदिख्द महिला मरीज की पहचान हुई है पीड़ित महिला पत्ना सिठी के गुरहट्टा इलाके की रहने वाली है Monkey Box के इस पहले संदिग्द मामले के मिलने से स्वास्त विभाग में हटकंप मच गया है हाला कि विभाग इसे अब तक संदिग्द मान रहा है लेकिन डॉक्टरों का कहना है कि महिला में Monkey Box के सबी लक्षन मिले है वैसे PMCH की टीम सेंपल इकटा करने के लिए गुरहटा इस्थित मैला के आवास पर पहुँच गई है स्वास्तिभाग की टीम पूरे मामले की जांच कर रही है भारत में मंकी पॉक्स के अब तक चार मरीज सामने आया है दिल्ली में एक और केरल में तीन मंकी पॉक्स के मरीज मिले है देश के साथ मंकी पॉक्स को लेकर बिहार में भी अलर्ट है केंदर सरकार से मिली गाइडलाइन को सभी चिकिचा प्रभारियों को भेजा जा चुका है गाइडलाइन के मुताबिक सभी चिकित्सक, आसा और एनम को मंकी पॉक्स के लक्षनों के बारे में ठीक से बताने का निर्देश दिया गया है एनम या आसा को किसी भी मरीज में यह लक्षन मिले तो वो तुरंत इसकी सूचना स्वास्त भी भाग को दे मंकी पॉक्स के बारे में बताया जाता है कि यहाँ एक ऐसा वाइरस है जो मवेशियों से मनुष्ट में फैलता है और एक वैक्ती से दूसरे वैक्ती में भी फैल सकता है त्वचा, आख, नाख या मूँ के माजधम से यह वाइरस मनुष्ट के सरीर में प्रवेस करता है बिहार के दागी सांगसद और विधायकों की मुश्किले बढ़ सकती है उन पर दाखिल वर्षों से लंबित मामले की सुनवाई त्वारित गती से हो सकती है इस संदर्म में पटना हाइकोट ने राज से हलपनामा मांगा है चीप जस्टिस संजै करोल की खंडपीट के समक्ष वर्तमान और पुरु एमपी वह MLA के विरुद अपराधिक मामलों के सिग्र निफ्टारे के लिए सुनवाई की गई आदालत ने माना कि लंबित मामलों का सिग्र निफ्टारा होना चाहिए और दोसियों को कानून के तहट सजा मिलनी चाहिए माना जा रहा है कि अगर इन मामलों की तौरित सुनवाई होगी तो कई सांग्सत और विधायक मामले से बरी हो जाएंगे जबकि कई मानानियां के दोसी होने और सजा मिलने की सूरत में विधायकी भी जा सकती है मंगलवार को सुनवाई के दोरान हाइकोट ने बरतमान और पुरू MP वो MLA के विरुद अपराधिक मामलों से सम्मनित पूरी जानकारी सरकार से मांगी है पिछली सुनवाई में हाइकोट में सुनवाई करते हुए राज के DGP को अभी योजन के डाइरेक्टर के साथ अभी लंब बैठक करके गवाही के लिए लंबित मुकदमों में जल्द गवापेश करने को कहा था इससे पहले भी राजसरकार द्वारा दायर विस्त्रित हलप नामे में इनके विरुद लंबिद मुकदमों के संबन में चार्ज फ्रेमिंग गवाही वह बहस की इस्तिती के संबन में जानकारी दी गई थी बिहार के सभी उनिवर्सिटी में कारिसं स्कृती बदलेगी लेट सेसन से खफा सिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने दो टूख सब्दों में काया कि छात्रों का गुस्ता जायज है सत्र को किसी भी हाल में नियमित करना होगा सिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने काया के पिछले दिनों हमने सभी विश्विद्दाले के कुलपती, कुल सचीव, परिक्षा नियंत्रक व अन्य पतादिकाईयों के साथ बैठक की है युनिवर्सिटी में सेसन लेट की समयस्या को बैठक में रखा गया बैठक में छात्रों के पक्ष में यहाँ अस्वासन दिया गया कि सेसन को नियमित करने की कोशिस की जा रही है और आने वाले समय में इसे नियमित कर भी लिया जाएगा हाला कि सिक्षा मंत्री ने काया कि कुरोणा की वज़ा से सेशन लेट हुआ है जिसे आने वाले समय में विसी विद्धाले प्रसासन की ओर से नियमित किया जाएगा बिहार की विद्धार्थियों के लिए खुसकबरी है बतादे की अखिल भारत्य तक्निकी सिक्षा परिसर ने 27 इंजिनियरिंग कॉलेजों और 5 पॉलिटेक्निक कॉलेजों में नए कोर्स की अनुमति दी है बिहार राज के इंजिनियरिंग कॉलेजों में 1560 सिटे बढ़ गई है और पॉलिटेक्निक कॉलेजों में 480 सिटों की विर्धी हुई है बतादे की सेक्षनिक सत्र 2022-23 से ही इन सिटों पर विद्धार्थियों के एडमिसन होगा विज्ञान एवंग प्रवेदी की विभाग इस बात की जानकारी दी है कि ज्यादातर नए कोर्च में 66 तो कुछ कोर्च में 30 विद्धार्थियों का नामांकन हो सके नए कोर्च की अनुमती मिलने के बाद राज सरकार के इंजिनियरिंग कॉलेजों में प्रवेश छमता 10,865 हो गई है इसके अलावा 5% सीटों पर ऐसे विद्धार्थियों का नामांकन होगा जिनके माता पिता की वार्षिक आय आट लाग से कम है ऐसे में सीटे 11,408 हो जाएंगी इसी प्रकार पॉलिटेक्निक कॉलेजों की सीटे 12,081 हो गई है 5% सीटे मिलाकर यह संख्या 12,685 हो गई है बतादे की विभाग ने यहा काया की इंजिनेरिंग कॉलेजों की 591 एवन पॉलिटेक्निक कॉलेजों की 390 सीटों की अखिल भारतिय तक्निकी सिख्चा परिसद ने कटोती कर दी थी बिहार में अब वायो प्रदूसन में पहले की मताबिक कमी देखी जाएगी पटना में नहीं बलकी अब बिहार के सभी बड़े सहरों में भी जल्द ही CNG बसे चलाई जाएंगी इसको लेकर परिवहन विभाग ने तयारी सुरू कर दी है इस कड़ी में प्रमंडलिय मुख्याले और जीला मुख्याले वाले सहरों को जोड़ा जाएगा लेकिन पहले उन सहरों में काम किये जाएंगी जहां CNG स्टेशन है मांग के अनुसार CNG की संख्या बढ़ाई जाएंगी जानकारी के मुताबिक परिवहन विभाग ने पटना के बाहर अन जीलो में भी नए CNG स्टेशन खोलने और पाइपलाइन विस्तार में तेजी लाने के निर्देश दिये हैं इसको लेकर पिछले दिनों CNG की आपूर्ति करने वाली कमपनियों के प्रतिनीधियों के साथ विवागय बैठा की गई जिसमें CNG स्टेशनों की इस्थिति, नए CNG स्टेशन की इस्तापना और पाइपलाइन के विस्तार की चर्चा की गई परिवहन विभाग की योजना राज के सभी बड़े सहरों में CNG बसे चलाने की है, पाकी लोगों को बसो और अन CNG बाहनों में गैस भराने के लिए किसी तरह की दिकत का सामना नहीं करना पड़े बिहार के हाई स्कूलों में पढ़ने वाले चात्रों के लिए नितीज सरकार खुसकबरी लेकर आई है, अब राज के हाई स्कूलों में भी ITI की पढ़ाई होगी, खास कर वैसे प्रकंड जहां ITI कॉलिज नहीं है, उन जगहों के स्कूलों को प्राथमिक्ता दी जाएगी, और यहां कम से कम एक ट्रेड की पढ़ाई ITI से सम्मंदित होगी, राज में फिलाल ऐसे 210 प्रकंड है, जहां एक भी सरकारी या गैर सरकारी ITI नहीं है, अभी कितने प्रकंडों में एक भी ITI या MSTI के तहद प्रसिचन नहीं दिया जा रहा है, इसकी रिपोर्ट बनाकर प्रेजे जाने की तैयारी की जा रही है, बिहार के सरकारी कॉलेजों में प्रचारियों के खाली चल रहे करीब 164 इस्थाई पदों पर नियुकती के लिए नियमावली करीब करीब तैयार की जा चुकी है, शिच्छा विभाग ने ड्राप तैयार कर लिया है, सुत्रों की म सिक्षा विभाग नियमावली को मंजूरी के लिए अब राजभावन भेजेगा यहां कुलपतियों की एक समिती गठित की जाएगी उसकी अनुसंसा पर कुलाधि पती इस नियमावली को हरी जंडी देंगे उच्छी सिक्षा की नियुक्ति संबंदी वर्तमान परिनियम में परचार की नियुक्ति के लिए प्रवाधान नहीं है अभी केवल सहायक प्रध्यापकों की नियुक्तियों का प्रवाधान है फिलाल सिक्षा विभाग प्रचारियों की नियुक्ति के लिए अपनी तरब से उपचारिक कवायाद सुरू कर चुका है विभाग ने सभी विस विभाग विष्विद्दाले सेवा आयोग को अधियासना बेजी जाएगी। दरसल विभाग विष्विद्दाले सेवा आयोग के जरिये इस तरह की नियुक्ति कराने का नेने पहले ही ले चुका है। की संभावना जताई है। इस दोरान वजरपात को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है। और लोगों को गर्मी से राहत मिली। दिहार स्टुडेंट क्रेडिट कार्ड योजना में 23 और नए विषय जोड़े जाएंगे यह वह विषय होंगे जिन से संबंदित कोर्सों की पढ़ाई के लिए विद्धार्ती लोन ले सकेंगे। अभी तक इस योजना के तहट करीब 42 तरह के कोर्स की पढ़ाई के लिए लोन लिये जाते हैं। शिक्षा विवाग ने इसके लिए प्रस्ताव तयार कर लिया है। सरकार इस प्रस्ताव को बहुत जल्दी ही मंजूरी देने वाली है। अधिकारिक सुत्रों के मताबिक लोन के लिए 23 और विसे जुड़ जाने के बाद 23 सिस्चाच से संबंदित साय भी कोई ऐसा कोर्स होगा जो इसके दायरे में ना आ जाया। तरसल इस योजना के जरी सिक्षा विवाग न केवल पिसे वर्स कोर्स करने के लिए नए पिड़ी को प्रुचाहित करने जा रहा है बलकि इससे राज के सकल नामांकन अनुपात को बढ़ाने में भी उसे मदद मिलेगी। पिछले हफ़ते इस योजना से जुड़े जिला अस्तर के अधिकारियों के साथ बैठा की गई इसमें उन लोगों से इसकीम को लागो करने में आ रही बाधाओ को जाना गया अब उनके समाधान के लिए कारियोजना तैयार की जा रही है पटना में निवेदा समेट अंज अस्पतालों के बलट बैंकों से मिलने वाला खून जान बचाने की जगर जिन्दगी भी ले सकता है यहां खोन के काले कारोबार से लाखों का खेल हो रहा है पुलीस और औसधी विभाग की ओर से इस खोन के काले कारोबार का पोल खुलने के बाद कई बड़े खुलासे हुए हैं जेल जाने से पहले दोनों आरोपित अजाई कुमार और संत्युस कुमार ने चोकनने वाले फुलासे किये हैं दोनों आरोपित नसेडियों को 500 रुपईये देकर एक यूनिट के बदले दो यूनिट बलड निकालते थे इसके बदले वे प्राइवेट अस्पताल या जरुरत मंदर लोगों से एक यूनिट के 5-7 जार रुपईये की वसूली करते थे एक मैने के अंदर दोनों आरोपितों ने 156 मरीजों को एकसपारी खुन भी चड़वा दिया इसके साथ ही ट्रेन और बस से भी लाते थे खुन, कोल्ड जेन का नहीं रखते थे खयाल जांच में पता चला की दोनों आरोपित, जिले के ग्रामिन इलाकों में भी खुन निकालने के लिए नसेडियों के पास जाते थे जांच में राजिवनगर के नेपाली नगर में बिहार राज आवास बोड ने 48 साल बाद पहली बार अपनी जमीन पर अवैद कबजे से लोगों को साथान रहने की अपिल करते हुए राजिवनगर इलाके में जगा जगा पर लोहे का बोड लगा दिया है लगाए गए बोडों में लोगों को भूम आपिया और दलालों से सावदान रहने की हिदायत दी जा रही है बता दे की हाल ही मैं आवास बोड की सिकायप पर राजिवनगर थाने में कई ग्रीहा निर्मान समीतियों और उनसे जुड़े लोगों के खिला मामला दर्ज हुआ है जिसके बाद जाज की गई तो पता चला कि इन में से चार ग्रीहा निर्मान समीतियां ऐसी है जो की जी कारवाई पुरी नहीं हो पाई है